Hello Radhe Radhe my YouTube family, welcome back to the channel Siddhimaa vlogs. कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग ठीक होंगे, बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज डे है संडे। संडे के आज तो सुपर संडे है, क्योंकि आज है महीने का आखिरी रविवार और हमारे यहाँ पे जो है महीने के आखिरी रविवार को जो मार्केट ऑफ रहता है। तो आज हस्बैंड घर पे ही हैं, आज उनकी छुट्टी है। बुलबुल की छुट्टी तो है ही, वो भी घर पे ही है। बस हाँ, मेरी छुट्टी नहीं है, मैं लग गई हूँ सुबह सुबह ही अपने काम पर। हाँ जी, आज है मेरी दादी सासू माँ जी का श्राद्ध, तो बस मैं श्राद्ध का खाना बना रही हूँ। और श्राद्ध के दिन जो है हमारे घर में सुबह सुबह साफ़ सफाई नहीं होती है, साफ़ सफाई शाम को ही कर लेते हैं, जो कि आप लोगों ने प्रीवियस व्लॉग में देखा ही। मैंने जो है कल मतलब सैटरडे को ही शाम को साफ़ सफाई कर दी थी पूरे घर की। बस सुबह उठी हूँ, उठने के बाद मैं नहा कर सीधा आ गई थी रसोई में, और आने के बाद जो है मैंने खीर चढ़ा दी है, आलू की सब्ज़ी बना दी है। और आज वही सब कुछ बन रहा है जो दादा ससुर जी के श्राद्ध वाले दिन बना था। तो मेन्यू में कोई भी चेंजेस नहीं है, मतलब सेम वैसा का वैसा ही मैं सारी चीज़ें वही बना रही हूँ। तो रेसिपी जो है डिटेल में शेयर नहीं कर रही हूँ, बस आप लोगों को दिखा रही हूँ कि मैंने क्या-क्या बनाया है। आ, क्योंकि मतलब मेरे जो दादी सासू माँ है ना, वो कहते थे कि है ना मेरे श्राद्ध में भी <laughs> और वो ही सारी चीज़ें बनाना जो दादा ससुर जी के मतलब दादाजी के दिन बनाते हो, तो फिर वैसा का वैसा सेम ही बनाते हैं। और यहाँ पे मतलब हाँ, जब मैं शादी होकर आई थी, मुझे ये सब बातें कैसे पता है, जब मैं शादी होकर आई थी ना, तब मेरे दादा ससुर जी और दादी सासू माँ जी थे। आ, मतलब मेरी शादी के और सात आठ साल बाद जो है वो एक्सपायर हो गए थे। तो वो काफ़ी टाइम तक हमारे साथ रहे थे, तो इस वजह से मुझे पता है कि उनको क्या पसंद था क्या नहीं। तो बस वही है कि जो जो चीज़ें पसंद की होती है वही बनती है आज के दिन। और वैसे मतलब कुछ चीज़ें ज़रूरी भी होती है, जैसे हरी सब्ज़ी बनाना ज़रूरी होता है, और बाकी सबके अलग-अलग नियम है। मैं ये नहीं कहती कि आ, सबके यहाँ ज़रूरी होता होगा, हमारे ज़रूरी होता है। तो एक हरी सब्ज़ी ज़रूर बनाते हैं। तो मैंने तोरई की सब्ज़ी बनाई है और आलू की सब्ज़ी बनाई है, साथ ही खीर बना दी है, जलेबी, लड्डू, ये सारी चीज़ें तो मार्केट से आती है। बस हाँ, खीर एक मीठा जो होता है ना वो घर पे बना देते हैं। और आज हस्बैंड घर पे ही थे, तो बस इन्होंने जल्दी से जो है सुबह की पूजा पाठ कर लिए थे और उसके बाद जो है गाय को दे दी थी रोटी, गाय को, कौवों को, और हाँ इस तरह से खिला देते हैं। तो बस जी गाय को रोटी दे दी है और उसके बाद हस्बैंड करने लगे आज मेरी हेल्प, क्योंकि वही है जैसे मैंने कहा ना कि आज सुपर संडे है, आज ये घर पे ही है। आज जो है फिर इन्होंने पूड़ियाँ बनाने में मेरी हेल्प कर दी थी, क्योंकि श्राद्ध के दिन है ना और खाना जो है करीबन दस लोगों का बनता है। वैसे घर में तो हम तीन ही लोग हैं, पर खाना बनता है दस लोगों का।
दस लोग जैसे एक तो जैसे ये ताई जी आए हैं खाना खाने के लिए, एक तो ब्राह्मण को बुलाते हैं, जैसे जेंट्स का श्राद्ध हो तो जेंट्स आते हैं खाना खाने, लेडीज़ का हो तो लेडीज़ आती है, तो ये ताई जी आए हैं। उसके अलावा अनिल है और हमारे जो स्टाफ है उनको भी जो है थोड़ा थोड़ा प्रसाद देते हैं, उनको भी खाना खिलाते हैं, तो इस वजह से खाना ढेर सारा बनता है, तो इस वजह से <laughs> और हस्बैंड ने मेरी हेल्प कर दी थी पूड़ियाँ बनाने में। तो बस जी सुबह सुबह ये काम किया और उसके बाद जो है ताई जी चले गए थे खाना खा के, उसके बाद हमने भी खाना खा लिया, उसके बाद थोड़ी देर रेस्ट किया और अभी मैं आप लोगों से मिल रही हूँ, सीधा शाम को मिल रही हूँ, वो भी एक गिफ्ट के साथ। हाँ जी देखो तोहफ़ा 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 आया आया आया, <laughs> गिफ्ट आया है। और जब कोई गिफ्ट आता है ना तो कितना अच्छा लगता है, बढ़िया लगता है ना। तो जी ये ब्यूटीफुल क्लासी हैंडबैग मुझे रिसीव हुआ है ज़ूक ब्रांड की तरफ से। ज़ूक के जो हैंडबैग होते हैं बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल और क्लासी होते हैं और इनकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा बढ़िया रहती है। मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ, क्योंकि मेरे पास पहले से और ज़ूक के बहुत सारे हैंडबैग हैं। मैंने एक दिन वीडियो में शेयर भी किया था अपना ज़ूक हैंडबैग का कलेक्शन आप लोगों के साथ, तो बहुत सारे मेरे पास हैं और काफ़ी टाइम से मैं ज़ूक के हैंडबैग्स यूज़ कर रही हूँ। क्वालिटी इनकी इतनी बढ़िया रहती है, लेदर ख़राब नहीं होता है काफ़ी टाइम बाद भी। आ, करीबन एक डेढ़ साल से मैं हैंडबैग इनके यूज़ कर रही हूँ, बहुत अच्छी क्वालिटी के रहते हैं। जैसे हम लोकल मार्केट से अगर हैंडबैग लेकर आते हैं लेदर के तो कुछ टाइम बाद ही उनका लेदर ख़राब हो जाता है, पर इनकी क्वालिटी बहुत बढ़िया रहती है, बहुत अच्छे हैंडबैग है। और सबसे बढ़िया बात है ये है मेड इन इंडिया। हाँ जी, इंडिया का ये ब्रांड है और बहुत ही क्लासी लगते हैं देखने में, बहुत सुंदर लगता है। तो बस आज मुझे इसी हैंडबैग का और एक शॉर्ट वीडियो बनाना था, तो इसी वजह से मैं तैयार हो गई हूँ, क्योंकि मेरे पास अच्छा खासा टाइम था। दोपहर में बारह बजे तक खाने वाने का सारा काम हो गया था, फिर मैंने रेस्ट भी कर लिया। तो फिर मैंने कहा चलो ये काम अर्जेंट है, मतलब ये वीडियो मुझे आज ही शूट करके उनको देना था ब्रांड को, फिर वो अप्रूव करेंगे, उसके बाद जो है मैं आप लोगों के साथ और शॉर्ट वीडियो डालूँगी। तो यहाँ पे मैं तैयार हो गई थी और फिर मैंने जब तैयार हुई थी तो मैंने सोचा चलो ये वाली ड्रेस आज फिर से पहन लेते हैं। इस ड्रेस की आप लोग बहुत तारीफ़ कर रहे थे, सब लोग लिंक भी मांग रहे थे। तो ये जो ड्रेस है वो मैंने ली थी मिंत्रा से और इस ड्रेस का लिंक जो है ना, लिंक का ऐसा हुआ कि मिंत्रा ऐप जो है ना मैं मैंने डिलीट कर दी थी और डिलीट जब हम ऐप कर देते हैं ना तो जो भी ऑर्डर्स हमने प्लेस करे हुए होते हैं ना वो भी सारे डिलीट हो जाते हैं। तो इस वजह से मुझे लिंक मिल नहीं रहा है। तो अगर मुझे लिंक मिल जाएगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वरना आप क्या करना है स्क्रीनशॉट लेना इस ड्रेस का आ, मतलब वीडियो में से, और फिर आप सर्च कर लेना तो आपको ईजिली वहाँ पे मिंत्रा पे मिल जाएगी ये। और तो मैंने इस ड्रेस के साथ जो इस हैंडबैग को मैंने लिया है और बहुत ही बढ़िया लग रहा है, अच्छा लग रहा है। <laughs> तो जी बस ये काम मैंने दिन में किया और उसके बाद अभी मैं आप लोगों से मिल रही हूँ सीधा शाम को। नहीं नहीं शाम को ही शूट करा था मैंने वो भी, <laughs> अभी मतलब थोड़ा सा लेट हो गई है, अभी टाइम हो गया होगा करीबन साढ़े पाँच बज गए हैं। और अब मैं लग गई हूँ साफ़ सफाई करने में। हाँ जी, अब मैं मैडम से सीधा बन गई हूँ काम वाली बाई। <laughs> ऐसे ही कहते हैं, कमेंट करते हैं काफ़ी सारे लोग। जब मैं उदयपुर ट्रिप पे थी ना तो और जब मैंने ये बढ़िया मतलब थोड़ा सा स्टाइलिश कपड़े पहने थे तो काफ़ी सारे सब्सक्राइबर्स सब्सक्राइबर पता नहीं है या नहीं है, वो क्या ही है मुझे समझ में नहीं आता उन लोगों का, जलनखोर लोग <laughs> एक तरह से बोले तो, उन्होंने कमेंट करा था एक दो वीडियो पे कि तुम चाहे कितने भी अच्छे कपड़े पहन लो, रहोगी तो तुम काम वाली ही। और मतलब इस तरह से वो कमेंट कर रहे थे जलन के मारे। हालांकि मुझे बुरा नहीं लगा था उन कमेंट्स का बिल्कुल भी, और मैंने आंसर भी नहीं किया था, और उन्होंने थक हार के वो कमेंट खुद से डिलीट भी कर दिया था। और वैसे आजकल जो है ना, हो पता क्या रहा है कि अगर इस तरह के कोई भी नेगेटिव कमेंट आता है ना मेरी पोस्ट पे, तो मेरी जो Siddhimaa vlogs की जो ऑडियंस है, जो मेरे मेरे सब्सक्राइबर्स है, जो मुझे बहुत प्यार करते हैं, जो मुझे पसंद करते हैं ना, वो खुद ही जो है उनको आंसर कर देते हैं नेगेटिव लोगों को, तो मुझे कुछ बोलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। और वो इतना अच्छा आंसर करते हैं कि उनकी बोलती जो है बंद हो जाती है। <laughs> तो होते हैं कुछ लोग इस तरह से जलनखोर होते हैं। और खैर देखो, इसमें कोई बुराई नहीं है, मैं सही बताऊं तो घर का काम करना या अच्छे कपड़े पहनना, कोई देखो घर में जिस तरह से रहते हैं इंसान वैसा ही रहेगा। एक मूवी है, आप लोगों ने देखी होगी, पुरानी मूवी है राजेश खन्ना की, बहुत ही बढ़िया मूवी है, आनंद, आनंद ही नाम था शायद, मुझे ध्यान नहीं आ रहा, पर हाँ मूवी बड़ी अच्छी थी। उसमें आनंद कहता है कि देखो हम बाबू मोशाय, हम जो है एक आर्टिस्ट हैं, और आर्टिस्ट जो है ना, हर किर, एक बढ़िया आर्टिस्ट वही होता है कि जो हर किरदार को अच्छे से निभा ले, और मैं भी वही आर्टिस्ट हूँ। मैं हर किरदार कोशिश करती हूँ कि अच्छे से निभाऊँ, मैं अपने घर के काम भी बड़े अच्छे से कर लूँ, जब मैं बाहर निकलूँ तो मैं अच्छे से तैयार हो जाऊँ और ख़ुद को अच्छे से रिप्रेजेंट करूँ आप लोगों के सामने। तो वही एक कुशल गृहिणी होती है, ठीक है, कि जो घर के काम भी बड़े अच्छे से कर ले, उसको कोई शर्म ना आए कि भाई मैं घर के काम कर रही हूँ और वो उनको मैं दिखा रही हूँ तो उसमें भी मुझे कोई शर्म नहीं है, और अगर मैं बाहर जा रही हूँ, अच्छे कपड़े पहन रही हूँ तो वो भी दिखाने में मुझे कोई शर्म नहीं है, ठीक है। बाकी बोलने वाले लोगों का तो क्या ही कर सकते हैं, वो बोलते रहेंगे, ठीक है। तो बस जी, अभी मैं मैडम से सीधा बन गई हूँ, हाँ जी, <laughs> काम करने वाली, और अब मैं फटाफट फटाफट अपने घर की साफ़ सफाई करने में लगी हुई हूँ। और हाँ, किसी ने ये कमेंट करा था कि श्राद्धों में जो है ना साफ़ सफाई नहीं करते दिवाली की, तो देखो डियर, इसमें बात यह है कि मैं ये नहीं कहूँगी कि आप लोग गलत हो मैं सही हूँ, बस बात यह है कि आपकी और मेरी सोच थोड़ी अलग है। मतलब मैं क्या सोच के दिवाली की साफ़ सफाई श्राद्धों में करती हूँ वो मैं बता देती हूँ। देखो, एक तो पहली बात तो जब मैं ससुराल में आई थी ना शादी होके, तब से हमारे यही रिवाज़ है, मतलब श्राद्धों में ही हमारे साफ़ सफाई कर लेते हैं। और इसके पीछे रीज़न ये है कि नवरात्रे हमारे यहाँ पे बड़े मतलब धूमधाम से मनाए जाते हैं, जैसे दिवाली ही होती है एक तरह से नवरात्रे, माता रानी के बहुत अच्छे से हम मनाते हैं। तो इस वजह से नवरात्रों में तो हम साफ़ सफाई करते नहीं हैं। उसके बाद दिवाली के दिन बचते हैं सिर्फ पंद्रह, और उन पंद्रह दिनों में पाँच दिन तो आप त्यौहार के ही निकाल दो, मतलब उसमें धनतेरस आ गई और मतलब पाँच दिन तो त्यौहार ही शुरू हो जाते हैं दिवाली से पाँच दिन पहले। बीच में कितने दिन बचते हैं? सिर्फ दस दिन बचते हैं। और उन दस दिनों के बीच में भी आ जाता है करवा चौथ। करवा चौथ पे हम मेहंदी लगवाते हैं, तो फिर मेहंदी लगी हुई हाथों से और घर की साफ़ सफाई करने का मन नहीं करता। ऐसा रहता है ना कि मेहंदी काफ़ी दिन तक टिकी रहे। मतलब कहने का मतलब होता है कि दिन बहुत कम रह जाते हैं और साफ़ सफाई करनी होती है बहुत सारी, क्योंकि घर भी इतना बड़ा है, है ना। तो श्राद्ध का टाइम ऐसा होता है कि इस टाइम जो है ना अच्छे से सारा काम मेरा हो जाता है, इस वजह से मैं श्राद्धों में ही कर लेती हूँ, ठीक है। बाकी आपकी अपनी अपनी सोच है, मैं ये नहीं कहती कि मैं सही हूँ आप लोग गलत हो। बस हाँ, हमारे यहाँ पे इसी तरह से कर रहे हैं, मैंने कोई नया रीति रिवाज नहीं स्टार्ट करा है। जब से मैं ससुराल में आई हूँ ना तब से इसी तरह से श्राद्धों में ही कर लेते हैं हमारे यहाँ पे साफ़ सफाई। तो मुझे कुछ मतलब गलत नहीं लगता, सही लगता है। और आज तो थोड़ी सी मेरी हेल्प हो गई थी, क्योंकि जैसे मैंने कहा सुपर संडे था तो आज अनिल भी घर पे था, हस्बैंड भी घर पे ही थे। हालांकि हस्बैंड ने कोई हेल्प नहीं करी, वो तो चले गए थे, हमारे एक प्लॉट में जो है कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है तो वो उसको संभालने चले गए थे। उन्होंने कहा तो था मैं हेल्प कर दूंगा, पर उन्होंने कोई हेल्प नहीं करी। पर हाँ, अनिल ने अच्छी खासी हेल्प कर दी थी, क्योंकि आज अनिल घर पे ही था तो उसने फ़ैन वगैरह भी क्लीन कर दिए, रूम को भी अच्छे से साफ़ करवा दिया। और अब जैसे मैंने कहा कि आज श्राद्ध था, खाना सुबह बना हुआ ही था तो खाना मुझे बनाना नहीं था, तो बस मैंने फटाफट फटाफट जो है किचन समेटा। तो ये था मेरा आज का सुबह से लेकर शाम तक का दिन <laughs> इस तरह से बीता। और यहाँ पे जो ये बुलबुल कह रही थी कि मम्मी ये मेरी फ़ोटो आपने नहीं दिखाई फ्रेंड्स को, ये जब बुलबुल वहाँ नाथ द्वारा गई थी ना तो वहाँ पे इसकी क्लिक हुई थी फ़ोटो, तो मैंने कहा चलो अब दिखा देते हैं। और हाँ, किसी सब्सक्राइबर ने मुझसे पूछा था, वो कंटिन्यू मुझे क्वेश्चन पूछ रही है व्हाट्सएप पे कि दीदी बुलबुल खाली टाइम में क्या करती है। तो जी बुलबुल को खाली टाइम में देखो, मैं इस तरह से, बुलबुल को आर्ट एंड क्राफ्ट का बड़ा शौक है, तो वो या तो वो बनाती है, क्ले आर्ट करती रहती है, उसको क्ले आर्ट करना अच्छा लगता है। दूसरा मैं इस तरह की बुक्स वगैरह उसको मंगा कर देती हूँ। ये जैसे मैंने मंडाला आर्ट मंगवाई थी, ऑनलाइन ही मंगवाई थी, ये कलर्स भी और मंडाला आर्ट बुक भी, तो थोड़ा सा टीवी और मोबाइल से वो दूर रह सके इसलिए मैं इस तरह की चीज़ें उसको मंगा कर देती हूँ।
ठीक है जी, इसी के साथ करते हैं इस वीडियो को यहीं पे एंड। अगर आज का ब्लॉग पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करते हुए जाना। फिर मिलूंगी एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, राधे राधे जी।